Hello guys, welcome आप सभी का RealFeel Explains channel में। प्लीज सिर्फ वीडियो देखकर ना जाएं, सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करें, जिससे जल्दी जल्दी वीडियो डालने में अच्छा लगता है। Thank you for supporting me. आप देखते हैं आगे। वुजिन कहता है जैसा मैंने उम्मीद की थी, किंगजाओ के खून से पॉइजन से लड़ा जा सकता है। किंगजाओ कहती है यंग मास्टर मैं अभी भी और पिला सकती हूँ, मैं कर सकती हूँ। दोस्तों गलत मत समझिएगा प्लीज। वुजिन उसको सारे से ऊपर उठाते हुए कहता है यार ठीक है किंगजाओ, थोड़ा आराम करो, मुझे बाद में आपकी हेल्प की जरूरत होगी। गोंग गुस्से में कहती है अरे तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे सामने दूसरी लड़कियों के साथ गर्मजोशी दिखाने की। फिर कहती है मैं तुम्हें अपने लुभाने की साजिश से मार डालूंगी, और अटैक करती है जिसमें बहुत सारे हाथ वुजिन को पकड़ने के लिए निकलते हैं। वुश वुश। अटैक से बचने के लिए वो एक स्पेल यूज करता है और कहता है जैसा कि मुझे पता है कि इसका क्लियर मीनिंग नहीं है, और वो सारे हाथ कभी वुजिन की बॉडी पे और गाल को पिंच कर रहे होते हैं। वुजिन कहता है इसलिए मुझे इसको दिखाना चाहिए। फिर वुजिन उसके पास जाकर उसके माथे के एक पॉइंट को पुश करता है। फिर सीन चेंज होता है। फिर कोई कहता है ऊंट पर मेहमान कहाँ से आया, शरी होगबा हे ओ हे। फिर लेडी को दिखाते हैं जो एक लड़की से कह रही होती है हवाओं से ऊंट पर मेहमान आया, शरी होगबा हे ओ हे। शायद ये कोई पोएम सुना रही होती है। फिर वो उसके कान पे कहती है याओ याओ अब सो जाओ ताकि तुम अच्छे से बड़े हो सको। शायद ये इस लड़की की मॉम है। एक आदमी धड़ाम से गेट खोलता है और चिल्लाते हुए कहता है हम इसमें और देर नहीं कर सकते, मेरी डिसाइपल्स, वह बच्ची मुझे दे दो। वो लेडी कहती है मास्टर क्या हम थोड़ा और रुक सकते हैं, याओ याओ अभी भी बहुत छोटी है। वो मास्टर गुस्से में कहते हैं तुमने पहले ही अपने सेक्ट से मुंह मोड़ लिया है और एक डीमन के साथ मिल गई हो। आपका बच्चा अगर एक पुरुष होता तो एक स्लेव की तरह उसे खत्म हो जाना चाहिए था, या यदि वह एक लड़की है तो एक कॉन्कोबाइन की तरह होगी। मैं पहले से ही काफी दयालु हूँ, अपनी हद को पार मत करो। फिर मास्टर कहते हैं आलोंग आयु बच्चे को ले जाओ। वो कहते हैं समझ गए मास्टर। जैसा कि देख सकते हैं मन इनका भी नहीं होता है बच्चे को ले जाने का। ये सीन बहुत हार्ट टचिंग है। वो मास्टर उस लेडी को रस्सी से बांध देता है और वो लेडी चिल्ला रही होती है नहीं नहीं याओ उसे मत ले जाओ, याओ याओ चिल्लाती है माँ। तो ये जो लड़की होती है वो हमारी हॉल मास्टर गोंग होती है। गोंग चिल्लाती है माँ, मतलब वुजिन उसको एक्सप्लोर कर रहा होता है जैसे वुल्फ को किया था। जिसने वो वीडियो देखी है वही समझ पाएगा एक्सप्लोर स्किल को। फिर सीन चेंज होता है, कोई थप्पड़ मारता है याओ को और कहता है आप कहाँ हैं, आपको क्या लगता है कि आप किसे सामने रखना चाहते हैं। कितना गंदा साइड है इस आदमी का। वो कहता है यह मत सोचो कि तुम मुझे धोखा दे सकती हो, मैंने सुना है कि आप आठ साल की उम्र से फेंग्यू पवेलियन में थे, फिर भी तुम अब भी कुंवारी होने का ढोंग करती हो। हुँ? और वो उसको खींच रहा होता है। सच यार पहले तो साइड ही गंदा था, अब इस आदमी का फेस तो उससे भी ज्यादा गंदा है। वो आदमी कहता है क्या तुम काफी कोमल नहीं हो, मैं तुम्हें सिखाता हूँ कि एक औरत कैसे बनते हैं। <laughs> फिर वो उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करते हुए कहते हैं मेरे पास आओ मेरी डार्लिंग। वो कहती है नहीं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये गोंग के पास्ट का दिखा रहे हैं कि उसने कितना सरवाइव किया है अपनी लाइफ में। फिर कहती है क्यों, क्या यही मेरी किस्मत है, ऐसा हो जाना क्या मेरी किस्मत है, मर्दों का खिलौना बनना। फिर वो पगलाते हुए कहती है, जैसा कि उसके फेस पे देख सकते हैं, ठीक है अगर तुम खेलना चाहते हो तो मैं खेलूंगी। वो हंसते हुए कहती है <laughs> वैल्यूड कस्टमर, अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो भी इतने कठोर मत बनो। वो चूतिया फेस वाला कहता है ओहो क्या आप मेरे शुरू होने से पहले ही डर गए हैं। फिर नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं सब चिल्ला रहे होते हैं, आ बचाओ, मदद करो कोई। गोंग ने सबको मार दिया होता है और कहती है मैं अपनी जान की बाजी लगा दूंगी। इविल फेस के साथ हंसते हुए कहती है <laughs> मैंने उन्हें मार डाला, मैंने उन सबको मार डाला। <laughs> और हाँ गाइस, ये कॉमिक्स के सीन थोड़ा अडल्ट है तो प्लीज बच्चे इसे ना देखें और मैं थोड़ा फील कम डालूंगा, समझ रहे हैं ना आप? हाँ समझ गए। <laughs> फिर ये सब देखकर वुजिन कहता है और इसलिए वह ऐसी अनोखी पावर उसके में जाग गई क्योंकि इतने समय तक उसे सताया गया है। गोंग कहती है मैं तुम्हें मार दूंगी और वुजिन की तरफ अपना हाथ मारने के लिए बढ़ाती है। वुजिन उसका हाथ पकड़ के उसकी मॉम की पोयम बोलता है, हवाओं से ऊंट पर मेहमान आया, जिससे वो शॉक्ड हो जाती है और वो फिर से सेंस में आती है, जिसके साथ उसके आंसू भी निकल रहे होते हैं। वो कहती है शारी होगबा हे ओ हे। वुजिन उसका फेस सहलाते हुए कहता है हवाओं से ऊंट पर मेहमान आया, शारी होगबा हे ओ हे। वो कहती है माँ। वुजिन उसे सीने से लगाते हुए कहता है याओ याओ। दोस्तों याओ की स्टोरी बहुत हार्ट टचिंग है, ये देखकर मेरा दिल भी भर गया, मतलब ऐसा किसी दुश्मन के साथ भी ना हो। वुजिन याओ को गले लगाकर कहता है अच्छी नींद लो ताकि आप अच्छी तरह से बड़े हो सकें, जो उसकी माँ कहती थी। याओ ये सुनकर खूब रो रही होती है और जैसा कि देख सकते हैं कि आज कितने सालों के बाद याओ को तसल्ली मिली है, कितना दर्द लिए थी और वुजिन उसे संभाल रहा होता है। याओ कहती है आह और कस के हक कर लेती है। वुजिन कहता है किंग जाओ अब करो। तो गाइज ये एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग जगह पे खत्म होता है। रुकने का तो मेरा भी मन नहीं था, लेकिन क्या करें एपिसोड खत्म हो गया है। तो देखते हैं नेक्स्ट टाइम वुजिन और किंग जाओ याओ को कैसे रोकेंगे। गाइज स्टोरी एक्सप्लेन करने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक जरूर करा करो आप लोग और कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लगा और आप कहाँ से हैं। Thank you for watching my video, love you all.